दा एक्टिविटी अब आपको कमर खसनी होगी काम करना होगा क्योंकि अगर खयाली पुलाओ कितने पकालें और काम नहीं करें तो धनाएगा क्या फिजिकली पेन लेना पड़ेगा के नहीं लेना पड़ेगा आपको एक्टिविटी दिखानी होगी जीवन की सुरुवाती कोई भी गर्वतिमा अपने बच्चे को जब जन्म देती है तो प्रशव पीड़ा बारा डेसिबल होती है और इंसान नो डेसिबल पे मर जाता है नो डेसिबल पे इंसान मर जाता है और गर्वतिमा बारा डेसिबल दर्शेन कर जाती है जब बच्चे को जन्म देती है विज् इलकारियां होने से पहले जिसके कानों में गूंज जाए प्रकरती तीन डेसिबल पावर उसको अलग से देती है जीवन की शुरुआती इतनी कठिन तपश्चा से होती है फिर जो बच्चा जनम लेता है नो महीने कितनी कठिन तपश्चा में अपने हातों को और पाउं को सिक सिकुड़ा के बेट जाओ आप आज 15 मिनिट में हालत खराब हो जाती है घरों में रेलिया दो तीन में तब हालत खराब हो गई अपनी तो यूं अगर सिकुड़ के बेट जाए हैं अपन और 9 महीने अपन सब यू रहते हैं कि नहीं रहते हैं तो जीवन की यह शुरुआत क बहुत खतरनाक है एंट्री अथने दुख तकलीब दाएक है तो एक बात तो समझ लेना कि जिंदिगी आसान नहीं है यह है क्योंकि एंट्री इतनी विक्राल है तो क्या एसी थोड़ी पूरी अलाइफ निकल जाएगी ताकत लगेगी ताकत लगेगी आपको मेहनत करनी मेहनत के बिना पूरा ज्ञान बेकार है रहे मेहनत के बिना ज्ञान बेकार है सारा ज्ञान दरा का दरा रह जाता है मेहनत के आगे मेहनत करने वाले आगे निकल जाते है एक बहुत ज्ञानी थे अपने ज्ञान पे गमंड भी था सारी दुनिया का ज्ञान था एक दिन नदी पार करने के लिए नाव में बेट गए और नाव चलाने वाला बेचारा गरीब फटा पुराना लग रहा था तो ग्यानी ने बोला अरे कभी को तो मिनार देखा है नहीं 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 तेरी चाराने जिंद्गी खराब थोड़ी नाव रागे गई तो उन्हें कभी ताजमेल देखा है आठाने जिंद्गी खराब कभी लाल केला देखा है बारा आने खराब इतने में नदी में तूफान आने लग गया नाव हिलने लग गई तो आपके बार इसने पूछा आपको तेर ना आता है नई तेरी आने खराब